A very good morning everybody मैं SHOBHA SINGH आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के वीडियो में। ज़्यादातर लोग एक सवाल मुझसे पूछते हैं कि जो काम आप कर रही हैं एग्जैक्टली वो क्या है? तो मैं उनको यही बोलना चाहूँगी कि आपके खर्चे को आमदनी में कन्वर्ट करता है ये काम। देखा जाए तो इस दुनिया में जितने भी लोग भाग रहे हैं ऑब्वियसली भाग ही रहे हैं। आप भी तो भाग ही रहे हैं, मैं भी भाग रही हूँ, सब कोई भाग रहा है। किस लिए भाग रहे हैं? कमाने के लिए, पैसा कमाने के लिए। और जो पैसा कमाता है वो वो कहाँ जाता है? आप ही सोचिए, आपकी जो इनकम है, जो आप बीस, पच्चीस, चालीस, पचास हज़ार जो भी एक लाख रुपए कमा रहे हैं, अगर ध्यान से देखेंगे, अपने खर्चों को, एक्सपेंडिचर को अगर लिस्ट बनाएँगे तो आपको एक आंकड़ा नज़र आएगा कि आपका सैलरी या जो भी इनकम है, जो महीने के अंत में आप कमा रहे हैं, मोर देन फिफ्टी परसेंटेज तो आपके डेली नीड में चला जा रहा है। जो भी आपकी ज़रूरतें हैं उसको मैनेज करने में चला जा रहा है। और बीस प्रतिशत आए दिन कोई ना कोई बीमार होते ही रहता है तो उसमें चला जाता है, एक्सपेंडिचर लाइक हॉस्पिटल का खर्चा में चला जाता है। और जो तीस प्रतिशत होगा, कहीं ना कहीं आप सेविंग कर रहे होंगे अपने भविष्य के लिए, उज्जवल भविष्य के लिए कि फ्यूचर का किसने देखा है, कब क्या हो जाए। तो देखा जाए तो आपकी सैलरी का मोर देन सेवेंटी परसेंटेज तो चल रहा है अपने खर्चे को सुचारू रूप से मैनेज करने में। लेकिन वो जो खर्चा है क्या वापस आता है? ऑब्वियसली नहीं आता, तभी तो हम उसको खर्चा बोलते हैं, है ना, एक्सपेंडिचर बोलते हैं, ना कि हम उसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। खर्चा ही बोलते हैं ना। वो तो वापस नहीं आ रहा होगा, अभी तक नहीं आया तो क्या आगे भी आ जाएगा? सोचने वाली बात है कि 2023 चल रहा है अभी, और वो भी जून का महीना, और आज हो गई है 28 तारीख। 28 जून 2023 के पहले आपने जितना भी कमाया कहाँ गया? अपने खर्चे को ही मैनेज करने में ना सुचारू रूप से, क्या वो वापस आया? क्या आपने जमा कर लिया? नहीं। आगे भी ऑब्वियसली आप जीवित रहेंगे तो ऑब्वियसली अपने आप को तो मैनेज करने के लिए खर्चा तो करेंगे ही करेंगे डेली नीड और हेल्थ केयर में। तो अभी तक कोई फ़ायदा नहीं हुआ तो क्या आगे फ़ायदा हो जाएगा?
तो मैं उन लोगों को बताती हूँ कि कैसे आप अपने खर्चे को आमदनी में कन्वर्ट करना चाहते हैं, क्योंकि आजकल के ज़माने में तो हर कोई चाहता है अतिरिक्त आमदनी। आता हुआ पैसा किसको ख़राब लगता है? तो जी हाँ, यहाँ पर हम लोगों को बताते हैं कि आप अपने एक्सपेंडिचर को किस तरीके से इन्वेस्टमेंट में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि इन्वेस्टमेंट देता है रिटर्न्स, एवरी मंथ रिटर्न्स देता है। तो I hope आप लोगों को कुछ समझ में आया होगा कि मैं क्या करती हूँ। Thank you, wish you wealth.